अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं Dr Sahar Chawla, फिर से आपकी खिदमत में हाजिर एक और इंफॉर्मेशनल वीडियो के साथ और अपने खाने के फेवरेट इंग्रेडिएंट को आप लोगों के साथ डिस्कस करते हुए, जिसको हम कंडम कर देते हैं, हम ज़ाया कर देते हैं। जी हाँ, आज मैं बात करने वाली हूँ ऑर्गन मीट्स की, जिगर की, गुर्दे की, फेफड़ों की, सिरी की, पाए की, जो कि हमारे पास इतनी हेल्दी हैं। और हम लोग जब कुर्बानी करते हैं तो हम कसाई को कहते हैं कि ये वाले हिस्से तो रहने ही दो, या फिर सिरी पायों को हम बिल्कुल अलग कर देते हैं और इन सारे ऑर्गन मीट्स के हिस्सों को अलग कर देते हैं, हम इसको ज़ाया होने देते हैं, या बांटना तो वैसे कुर्बानी का सारा गोश्त ही चाहिए, लेकिन हम उसको इस नज़रिए से छोड़ देते हैं कि इसके खाने में तो मज़ा ही नहीं है और इसके खाने का तो फ़ायदा ही नहीं है। तो अगर मैं बात यहाँ से शुरू करूँ कि हमारे पास जो beaf का Liver होता है, पूरी दुनिया में उससे ज़्यादा ग़िज़ाइयत वाला खाना मौजूद नहीं है, और अगर है तो आप मुझे चैलेंज कर सकते हैं, तो आप इस पर क्या कहेंगे। Beef के मैं थोड़ा सा न्यूट्रिशनल ब्रेकडाउन करूंगी beaf Liver का। Beaf Liver में हमारे पास विटामिन ए बेपनाह मिकदार में मौजूद है। बी विटामिन ए जैसे कि हमारे पास विजन के लिए इंतहाई ज़बरदस्त है। विटामिन ए हमारे पास इम्यून सिस्टम को तेज़ करता है। विटामिन ए हमारे पास हमें डिफरेंट तरह के कैंसर्स, ख़ास करके ब्रेस्ट कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर से महफूज रखता है। विटामिन ए हमारी स्किन की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। Beaf Liver में हमारे पास विटामिन डी है जो कि हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा है। विटामिन के टू है जिसके बगैर विटामिन डी अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकता, और यही विटामिन के टू जो है हमारी जो खून की शरियानें हैं उसमें ज़रूरत से ज़्यादा कैल्शियम को भी निकालता है ताकि वो कैल्शियम हमारी खून की शरियानों में जमा ना होना शुरू हो जाए। Beaf Liver में हमारे पास विटामिन ई है जो कि हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। वो ख़वातीन जिनके पीरियड्स ख़त्म हो रहे हैं, जिनको मीनोपॉज हो रहा है, उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। याद रहे कि मीनोपॉज में सबसे पहले आपके पास विटामिन ई के लेवल्स ही नीचे जाते हैं, तो वो लड़कियाँ जिनको अभी, वो ख़वातीन जिनको मीनोपॉज हो रहा है, वो आपके पास Beef Liver का इंतखाब हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर करें। वो लोग जो एनीमिक हैं, वो बच्चे हैं जिनको माहवारी होती है, वो Beef Liver का इंतखाब ज़रूर करें, क्योंकि इसमें आपके पास मौजूद है विटामिन बी सिक्स और बी ट्वेल्व जो कि आपका खून बनाते हैं, यहाँ तक कि आपकी नर्व स्ट्रेंथ के लिए अच्छे हैं, आपके खाने को एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। इसके साथ साथ इसमें विटामिन सी मशहूर ज़माना मौजूद है जो कि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को अच्छा करता है, आपकी स्किन को अच्छा करता है, आपको डिफरेंट तरह की इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है। इसमें हमारे पास मौजूद है सिलेनियम जो कि हमारे जिस्म के डिफरेंट ऑर्गन्स को बहुत सारी बीमारियों से प्रोटेक्ट करता है। इसमें हमारे पास मौजूद है जिंक, जिसके बगैर आपका इम्यून सिस्टम जो है वो एक्ट ही नहीं कर सकता, जो कि आपकी वूंड हीलिंग को तेज़ करता है। इसमें हमारे पास मौजूद है कोएंजाइम क्यू टेन जो कि हार्ट पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपकी बॉडी के एनर्जी लेवल्स के लिए बहुत अच्छा है। इसमें हमारे पास मौजूद है जिंक, इसमें हमारे पास मौजूद है कॉपर, इसमें हमारे पास मौजूद है Brain को तेज़ करने वाले ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स। अब आप मुझे बताइए कि कोई ऐसा फूड आइटम है जिसमें इकट्ठे इतनी सारी न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ मौजूद हैं और इससे फ़ायदा उठाने के लिए आपको सिर्फ हफ्ते में इसको तीन या चार आउंस जो है उसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है।
बट मेक श्योर कि ये जिस beaf का आप ख़रीद रहे हैं वो beaf जो है वो ऑर्गेनिक हो, वो beaf जो है वो ग्रास फेड हो। इसके साथ साथ मैं यहाँ पर अपनी एक और बहुत फेवरेट organ meat की बात करना चाहूँगी, सिरी का शोरबा। सिरी का शोरबा पीना तो हम बड़ा लो क्लास समझते हैं, लेकिन अपने लिप्स में हम लोग 200 डॉलर का फिलर इंजेक्शन तो लगवा लेते हैं। क्या आप जानते हैं कि जो फिलर इंजेक्शन आप लगवाते हैं वो क्या है? वो हाइलुरोनिक एसिड है। हाइलुरोनिक एसिड आपके पास आपका जो कनेक्टिव टिश्यू है उसका ग्राउंड सब्सटेंस बनाता है, तभी वो आपके लिप्स को फिलर लुक देता है। यही वो हाइलुरोनिक एसिड है जो कि आर्थराइटिस के पेशेंट्स अपने घुटनों में लगवाते हैं, जिनके घुटने कमज़ोर होते हैं और उसके बाद वो पाँच छः महीने के लिए बेहतर चलना शुरू हो जाते हैं। यही वो हाइलुरोनिक एसिड है जो वो लोग अपनी आंखों में लगवाते हैं जिनको मैकुलर डीजनरेशन हो रही होती है। यही वो हाइलुरोनिक एसिड है जो कि आपके पास सिरी के शोरबे में मौजूद है, ख़ास करके अगर सिरी का वो हिस्सा पकाते हैं जिसमें आपके आई बॉल्स होते हैं। हमें सिरी का शोरबा लेना तो पसंद नहीं है, लेकिन हमें 200-300 डॉलर जो है वो बाहर से इंजेक्शन लेना जो है वो पसंद है, उसको हम कबूल करते हैं। और अगर आप डाइट के थ्रू हाइलुरोनिक एसिड को लेते हैं तो उसमें ये नेचुरल एबिलिटी होती है कि वो आपकी बॉडी में जाके उन हिस्सों को ढूंढता है जहाँ पर हाइलुरोनिक एसिड कम है और उनको बनाना शुरू कर देता है। सिरी के शोरबे की एक और बड़ी खसूसी बात यह है, क्योंकि उसमें आँख वाला हिस्सा भी आपके पास शामिल होता है जो उसकी थिक फैट लेयर होती है, कि उसमें आई विटामिन ल्यूटिन जो है वो हाई अमाउंट में जो है वो मौजूद होता है। ये आई विटामिन जो ल्यूटिन है ये आपके पास विजन के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और आपके पास विटामिन ए जिस फॉर्म में सिरी में मौजूद होता है, अगर आप इसका शोरबा बनाते हैं, इसको आप अपनी खुराक में इस्तेमाल करते हैं, तो ये कैंसर के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छा है, ख़ास करके प्रोस्टेट कैंसर के मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। जिन लोगों को मग़ज़ खाने का शौक़ है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जो मग़ज़ और Brain है उसमें आपके पास मौजूद है एसेंशियल फैटी एसिड्स EPA और DHA, और ये आपके पास Brain का ग्रे मैटर, इसके जो ग्रे मैटर के ख़ास फैट्स हैं जो कि आपके पास मेमोरी, अटेंशन, फोकस और कंसंट्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ज़िम्मेदार है, ये उसको आपके पास बनाते हैं। ये वीडियो बनाने का नाज़रीन ख़ास मकसद ये था कि organ meat से जो एसोसिएटेड टैबू है, अब जो लोग कहते हैं कि आय हाय मेरा दिल ख़राब हो रहा है, मैंने नहीं खानी है, उसको ख़त्म किया जाए और आपको बताया जाए कि ये आपके पास सुपर फूड्स हैं, ये आपकी सेहत के लिए कितने अच्छे हैं। और अगर आप हर हफ्ते अपने पास दो से तीन सर्विंग्स में किसी ना किसी organ meat का इंतखाब करते हैं तो आप अपनी इम्यूनिटी को, अपनी हेल्थ को बूस्ट कर रहे हैं और ख़ुद को आप डिफरेंट तरह की बीमारियों से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो eating organ meat is actually cool, it is not an uncool thing. अब हमारे पास organ meat को पकाते हुए एक्चुअली बहुत ज़्यादा टेक्निक चाहिए होती है और मैंने इसलिए एक वीडियो इस पर ऑलरेडी कर चुकी हूँ, आप उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा कि जो मीट है उसको कुक करने के आपके पास रूल्स क्या होते हैं, क्योंकि इसको आप जितनी अच्छी तरह कुक करेंगे इसमें मौजूद ग़िज़ाइयत को आप उतना ही बेहतर अनलॉक करेंगे।
एल्डरली लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद इसलिए है क्योंकि वो इनको बहुत ज़्यादा बीमारियों से प्रोटेक्ट करेगा और बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद इसलिए कि उनकी बॉडी में जितना पोटेंशियल है अपने आप को हेल्दी करने का, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने का, वो उस पोटेंशियल को ज़ाहिर होने में, अनलॉक होने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो बहुत सारे लोगों के लिए आई ओपनर साबित होगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक और इन्फॉर्मेशनल वीडियो के साथ आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।